C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा आठ की गणित की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। ये है अध्याय नौ, बीजीय व्यंजक एवं सर्वसमिकाएँ। पृष्ठ संख्या 155 नौ दशमलव नौ, बहुपद को बहुपद से गुणा करना। द्विपद को द्विपद से गुणा करना। आइए एक द्विपद कोष्ठक में दो ए जमा तीन बी को दूसरे द्विपद कोष्ठक में तीन ए जमा चार बी से गुणा करते हैं। जैसा कि हमने पहले किया है, वैसे ही गुणन के वितरण नियम का अनुसरण करते हुए हम इसे भी क्रम से करते हैं। कोष्ठक में तीन ए जमा चार बी गुणा कोष्ठक में दो ए जमा तीन बी बराबर है तीन ए गुणा कोष्ठक में दो ए जमा तीन बी जमा चार बी गुणा कोष्ठक में दो ए जमा तीन बी बराबर है कोष्ठक में तीन ए गुणा दो ए जमा कोष्ठक में तीन ए गुणा तीन बी जमा कोष्ठक में चार बी गुणा दो ए जमा कोष्ठक में चार बी गुणा तीन बी। ध्यान दीजिए, एक द्विपद का प्रत्येक पद दूसरे द्विपद के प्रत्येक पद से गुणा होता है। बराबर है छह ए वर्ग जमा नौ ए बी जमा आठ बी ए जमा बारह बी वर्ग बराबर है छह ए वर्ग जमा सत्रह ए बी जमा बारह बी वर्ग, क्योंकि बी ए बराबर है ए बी। जब हम एक द्विपद का एक द्विपद के साथ गुणन करते हैं तो हम आशा करते हैं कि दो गुणा दो बराबर है चार पद उपस्थित होने चाहिए, परंतु इनमें से दो पद समान हैं जिनको एक साथ इकट्ठा कर दिया है और इस प्रकार हमें तीन पद प्राप्त होते हैं। बहुपद को बहुपद से गुणा करते समय हमें समान पदों को ढूंढ लेना चाहिए और उन्हें मिला लेना चाहिए। उदाहरण आठ, गुणा कीजिए एक, कोष्ठक में x घटा चार एवं कोष्ठक में दो एक्स जमा तीन को, दो, कोष्ठक में x घटा चार एवं कोष्ठक में तीन एक्स जमा पांच वाई को। हल एक, कोष्ठक में x घटा चार गुणा कोष्ठक में दो एक्स जमा तीन बराबर है x गुणा कोष्ठक में दो एक्स जमा तीन घटा चार गुणा कोष्ठक में दो एक्स जमा तीन बराबर है कोष्ठक में x गुणा दो एक्स जमा कोष्ठक में x गुणा तीन घटा कोष्ठक में चार गुणा दो एक्स घटा कोष्ठक में चार गुणा तीन बराबर है दो एक्स वर्ग जमा तीन एक्स घटा आठ एक्स घटा बारह।
बराबर है दो एक्स वर्ग घटा पाँच एक्स घटा बारह समान पदों को जोड़ने पर। दो कोष्ठक में x घटा y गुणा कोष्ठक में तीन एक्स जमा पाँच वाई बराबर है x गुणा कोष्ठक में तीन एक्स जमा पाँच वाई घटा y गुणा कोष्ठक में तीन एक्स जमा पाँच वाई बराबर है कोष्ठक में x गुणा तीन एक्स जमा कोष्ठक में x गुणा पाँच वाई घटा कोष्ठक में y गुणा तीन एक्स घटा कोष्ठक में y गुणा पाँच वाई बराबर है तीन एक्स वर्ग जमा पाँच एक्स वाई घटा तीन वाई एक्स घटा पाँच वाई वर्ग बराबर है तीन एक्स वर्ग जमा दो एक्स वाई घटा पाँच वाई वर्ग समान पदों को जोड़ने पर। उदाहरण नौ, गुणा कीजिए। एक, कोष्ठक में ए जमा सात और कोष्ठक में बी जमा पाँच को। दो, कोष्ठक में ए वर्ग जमा दो बी वर्ग और कोष्ठक में पाँच ए घटा तीन बी को। हल एक, कोष्ठक में ए जमा सात गुणा कोष्ठक में बी घटा पाँच बराबर है ए गुणा कोष्ठक में बी घटा पाँच जमा सात गुणा कोष्ठक में बी घटा पाँच बराबर है ए बी घटा पाँच ए जमा सात बी घटा पैंतीस। नोट कीजिए कि इस गुणन में कोई भी समान पद नहीं है। दो, कोष्ठक में ए वर्ग जमा दो बी वर्ग गुणा कोष्ठक में पाँच ए घटा तीन बी बराबर है ए वर्ग कोष्ठक में पाँच ए घटा तीन बी जमा दो बी वर्ग गुणा कोष्ठक में पाँच ए घटा तीन बी बराबर है पाँच ए की घात तीन घटा तीन ए वर्ग बी जमा दस ए बी वर्ग घटा छः बी की घात तीन। नौ दशमलव नौ दशमलव दो द्विपद को त्रिपद से गुणा करना। इस गुणन में हमें त्रिपद के प्रत्येक पद को द्विपद के प्रत्येक पद से गुणा करना पड़ेगा। इस प्रकार हमें तीन गुणा दो बराबर है छह पद प्राप्त होंगे। यदि एक पद को एक पद से गुणा करने पर समान पद बनते हैं तो प्राप्त पदों की संख्या घटकर पांच या उससे भी कम हो सकती है। पृष्ठ संख्या एक सौ छप्पन। कोष्ठक में ए जमा सात, जो कि द्विपद है, गुणा कोष्ठक में ए वर्ग जमा तीन ए जमा पांच, जो कि त्रिपद है, बराबर है ए गुणा कोष्ठक में ए वर्ग जमा तीन ए जमा पांच जमा सात गुणा कोष्ठक में ए वर्ग जमा तीन ए जमा पांच। वितरण नियम के उपयोग से बराबर है ए की घात तीन जमा तीन ए वर्ग जमा पाँच ए जमा सात ए वर्ग जमा इक्कीस ए जमा पैंतीस बराबर है ए की घात तीन जमा कोष्ठक में तीन ए वर्ग जमा सात ए वर्ग जमा कोष्ठक में पाँच ए जमा इक्कीस ए जमा पैंतीस बराबर है ए की घात तीन जमा दस ए वर्ग जमा छब्बीस ए जमा पैंतीस। अंतिम परिणाम में केवल चार पद ही क्यों हैं? उदाहरण दस, सरल कीजिए। कोष्ठक में ए जमा बी, कोष्ठक में दो ए घटा तीन बी जमा सी, घटा कोष्ठक में दो ए घटा तीन बी, सी। हल हम प्राप्त करते हैं कोष्ठक में ए जमा बी, कोष्ठक में दो ए घटा तीन बी जमा सी बराबर है ए, कोष्ठक में दो ए घटा तीन बी जमा सी जमा बी, कोष्ठक में दो ए घटा तीन बी जमा सी बराबर है दो ए वर्ग घटा तीन ए बी जमा ए सी जमा दो ए बी घटा तीन बी वर्ग जमा बी सी बराबर है दो ए वर्ग घटा ए बी घटा तीन बी वर्ग जमा बी सी जमा ए सी। ध्यान दीजिए घटा तीन ए बी एवं दो ए बी समान पद हैं और कोष्ठक में दो ए घटा तीन बी सी बराबर है दो ए सी घटा तीन बी सी। इसलिए कोष्ठक में ए जमा बी, कोष्ठक में दो ए घटा तीन बी जमा सी घटा कोष्ठक में दो ए घटा तीन बी सी बराबर है दो ए वर्ग घटा ए बी घटा तीन बी वर्ग जमा बी सी जमा ए सी घटा कोष्ठक में दो ए सी घटा तीन बी सी बराबर है दो ए वर्ग घटा ए बी घटा तीन बी वर्ग जमा बी सी जमा ए सी घटा दो ए सी जमा तीन बी सी बराबर है दो ए वर्ग घटा ए बी घटा तीन बी वर्ग जमा कोष्ठक में बी सी जमा तीन बी सी जमा कोष्ठक में ए सी घटा दो ए सी बराबर है दो ए वर्ग घटा तीन बी वर्ग घटा ए बी जमा चार बी सी घटा ए सी। प्रश्नावली नौ दशमलव चार एक द्विपदों को गुणा कीजिए। एक कोष्ठक में दो एक्स जमा पाँच और कोष्ठक में चार एक्स घटा तीन। दो कोष्ठक में y घटा आठ और कोष्ठक में तीन वाई घटा चार। तीन कोष्ठक में दो दशमलव पाँच एल घटा शून्य दशमलव पाँच एम और कोष्ठक में दो दशमलव पाँच एल जमा शून्य दशमलव पाँच एम। चार कोष्ठक में ए जमा तीन बी और कोष्ठक में एक्स जमा पाँच।
पाँच, कोष्ठक में दो पी क्यू जमा तीन क्यू वर्ग और कोष्ठक में तीन पी क्यू घटा दो क्यू वर्ग। छः, कोष्ठक में तीन बटा चार ए वर्ग जमा तीन बी वर्ग और चार, कोष्ठक में ए वर्ग दो बटा तीन बी वर्ग। गुणनफल ज्ञात कीजिए। एक, कोष्ठक में पाँच घटा दो एक्स, कोष्ठक में तीन जमा एक्स। दो, कोष्ठक में एक्स जमा सात वाई, कोष्ठक में सात एक्स घटा वाई। तीन, कोष्ठक में ए वर्ग जमा बी, कोष्ठक में ए जमा बी वर्ग। चार, कोष्ठक में पी वर्ग घटा क्यू वर्ग, कोष्ठक में दो पी जमा क्यू। तीन, सरल कीजिए। एक, कोष्ठक में एक्स वर्ग घटा पाँच, कोष्ठक में एक्स जमा पाँच जमा पच्चीस। दो, कोष्ठक में ए वर्ग जमा पाँच, कोष्ठक में बी की घात तीन जमा तीन जमा पाँच। तीन, कोष्ठक में टी जमा एस वर्ग, कोष्ठक में टी वर्ग घटा एस। चार, कोष्ठक में ए जमा बी, कोष्ठक में सी घटा डी जमा कोष्ठक में ए घटा बी, कोष्ठक में सी जमा डी जमा दो, कोष्ठक में ए सी जमा बी डी। पाँच, कोष्ठक में एक्स जमा वाई, कोष्ठक में दो एक्स जमा वाई जमा कोष्ठक में एक्स जमा दो वाई, कोष्ठक में एक्स घटा वाई। छः, कोष्ठक में एक्स जमा वाई, कोष्ठक में एक्स वर्ग घटा एक्स वाई जमा वाई वर्ग। सात, कोष्ठक में एक दशमलव पाँच एक्स घटा चार वाई, कोष्ठक में एक दशमलव पाँच एक्स जमा चार वाई जमा तीन घटा चार दशमलव पाँच एक्स जमा बारह वाई। आठ, कोष्ठक में ए जमा बी जमा सी, कोष्ठक में ए जमा बी घटा सी। पृष्ठ संख्या एक सौ सत्तावन, नौ दशमलव एक शून्य, सर्वसमिका क्या है? समिका कोष्ठक में ए जमा एक, कोष्ठक में ए जमा दो बराबर है ए वर्ग जमा तीन ए जमा दो को लीजिए। ए के किसी मान ए बराबर है दस के लिए हम इस समिका के दोनों पक्षों का मान ज्ञात करेंगे। ए बराबर है दस के लिए बायां पक्ष एल एच एस बराबर है कोष्ठक में ए जमा एक, कोष्ठक में ए जमा दो।
बराबर है कोष्ठक में दस जमा एक, कोष्ठक में दस जमा दो, बराबर है ग्यारह गुणा बारह, बराबर है एक सौ बत्तीस। दायां पक्ष आर एच एस बराबर है ए वर्ग जमा तीन ए जमा दो बराबर है दस वर्ग जमा तीन ए गुणा दस जमा दो बराबर है सौ जमा तीस जमा दो बराबर है एक सौ बत्तीस। अतः ए बराबर है दस के लिए समिका के दोनों पक्षों के मान समान हैं। आइए अब ए बराबर है घटा पांच लेते हैं। एल एच एस बराबर है कोष्ठक में ए जमा एक, कोष्ठक में ए जमा दो बराबर है कोष्ठक में घटा पांच जमा एक, कोष्ठक में घटा पांच जमा दो बराबर है कोष्ठक में घटा चार गुणा कोष्ठक में घटा तीन बराबर है बारह। आर एच एस बराबर है ए वर्ग जमा तीन ए जमा दो बराबर है कोष्ठक में घटा पांच का वर्ग जमा तीन कोष्ठक में घटा पांच जमा दो बराबर है पच्चीस घटा पंद्रह जमा दो बराबर है दस जमा दो बराबर है बारह। अतः ए बराबर है घटा पांच के लिए भी एल एच एस बराबर है आर एच एस। इस प्रकार हम प्राप्त करते हैं कि ए के किसी भी मान के लिए इस समिका का एल एच एस बराबर है आर एच एस है। ऐसी समिका जो चर के सभी मानों के लिए सत्य होती है सर्वसमिका कहलाती है। इस प्रकार कोष्ठक में ए जमा एक, कोष्ठक में ए जमा दो बराबर है ए वर्ग जमा तीन ए जमा दो एक सर्वसमिका है। एक समीकरण अपने चर के केवल कुछ निश्चित मानों के लिए ही सत्य होता है, यह चर के सभी मानों के लिए सत्य नहीं होता है। उदाहरणार्थ समीकरण ए वर्ग जमा तीन ए जमा दो बराबर है एक सौ बत्तीस की चर्चा कीजिए। यह समीकरण ए बराबर है दस के लिए सत्य है, जैसा कि हम उपर्युक्त पंक्तियों में देख चुके हैं, परंतु ए बराबर है घटा पांच अथवा ए बराबर है शून्य इत्यादि के लिए यह सत्य नहीं है। दर्शाइए कि ए वर्ग जमा तीन ए जमा दो बराबर है एक सौ बत्तीस, ए बराबर है घटा पांच एवं ए बराबर है शून्य के लिए सत्य नहीं है। नौ दशमलव एक एक मानक सर्वसमिकाएँ। अब हम ऐसी तीन सर्वसमिकाओं के बारे में अध्ययन करेंगे जो बहुत उपयोगी हैं। एक द्विपद को दूसरे द्विपद से गुणा करते हुए इन सर्वसमिकाओं को प्राप्त किया जाता है।
सर्वप्रथम हम गुणनफल कोष्ठक में a जमा b, कोष्ठक में a जमा b अथवा कोष्ठक में a जमा b का वर्ग के बारे में चर्चा करते हैं। कोष्ठक में a जमा b का वर्ग बराबर है कोष्ठक में a जमा b, कोष्ठक में a जमा b बराबर है a कोष्ठक में a जमा b जमा b कोष्ठक में a जमा b बराबर है a वर्ग जमा ab जमा ba जमा b वर्ग बराबर है a वर्ग जमा दो ए बी जमा b वर्ग, क्योंकि ए बी बराबर है बी ए। अतः कोष्ठक में a जमा b का वर्ग बराबर है a वर्ग जमा दो ए बी जमा b वर्ग। यह पंक्ति एक है। स्पष्टतः यह एक सर्वसमिका है क्योंकि वास्तविक गुणन द्वारा LHS से RHS प्राप्त किया गया है। आप सत्यापित कर सकते हैं कि a तथा b के किसी भी मान के लिए सर्वसमिका के दोनों पक्षों के मान समान हैं। इसके पश्चात हम गुणनफल कोष्ठक में a घटा b, कोष्ठक में a घटा b अथवा कोष्ठक में a घटा b के वर्ग के बारे में चर्चा करते हैं। कोष्ठक में a घटा b का वर्ग बराबर है कोष्ठक में a घटा b, कोष्ठक में a घटा b बराबर है a कोष्ठक में a घटा b घटा b कोष्ठक में a घटा b बराबर है a वर्ग घटा ab घटा ba जमा b वर्ग बराबर है a वर्ग घटा दो ए बी जमा b वर्ग अथवा कोष्ठक में a घटा b का वर्ग बराबर है a वर्ग घटा दो ए बी जमा b वर्ग। यह पंक्ति दो है। पृष्ठ संख्या एक सौ अट्ठावन। अंततः कोष्ठक में a जमा b, कोष्ठक में a घटा b पर विचार करते हैं। हमें प्राप्त है कोष्ठक में a जमा b, कोष्ठक में a घटा b बराबर है a, कोष्ठक में a घटा b जमा b, कोष्ठक में a घटा b बराबर है a वर्ग घटा ए बी जमा बी ए घटा b वर्ग बराबर है a वर्ग घटा b वर्ग, क्योंकि ए बी बराबर है बी ए। अथवा कोष्ठक में a जमा b, कोष्ठक में a घटा b बराबर है a वर्ग घटा b वर्ग। यह पंक्ति तीन है। सर्वसमिका एक, दो और तीन मानक सर्वसमिकाएँ कहलाती हैं। प्रयास कीजिए। सर्वसमिका एक में b के स्थान पर घटा b रखिए। क्या आपको सर्वसमिका दो प्राप्त होती है?
अब हम एक और अधिक उपयोगी सर्वसमिका का अध्ययन करते हैं। कोष्ठक में x जमा a, कोष्ठक में x जमा b बराबर है x, कोष्ठक में x जमा b जमा a, कोष्ठक में x जमा b बराबर है x वर्ग जमा bx जमा ax जमा ab अथवा कोष्ठक में x जमा a, कोष्ठक में x जमा b बराबर है x वर्ग जमा कोष्ठक में a जमा b x जमा ab। यह पंक्ति चार है। प्रयास कीजिए। एक, a बराबर है दो, b बराबर है तीन, x बराबर है पांच के लिए सर्वसमिका चार का सत्यापन कीजिए। दो, सर्वसमिका चार में a बराबर है b लेने पर आप क्या प्राप्त करते हैं? क्या यह सर्वसमिका एक से संबंधित है? तीन, सर्वसमिका चार में a बराबर है घटा c तथा b बराबर है घटा c लेने पर आप क्या प्राप्त करते हैं? क्या यह सर्वसमिका दो से संबंधित है? चार, सर्वसमिका चार में b बराबर है घटा a लीजिए, आप क्या पाते हैं? क्या यह सर्वसमिका तीन से संबंधित है? हम समझ सकते हैं कि सर्वसमिका चार अन्य तीनों सर्वसमिकाओं का व्यापक रूप है। अभी आप सुन रहे थे कक्षा आठ की गणित की ध्वनि पुस्तक का पाठ। वाचन स्वर आकाश आहूजा, तकनीकी समन्वयक बटलैंग लिंगडो, तकनीकी सहायक शानू मुक्सीम, निर्माण सहयोग रुचि शर्मा, निर्देशन व निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.